वो कर नहीं पाए।
तो ये सैनिक विद्यालय के नाम पे क्या लोगों को ठगा गया, इसमें आप क्या मान?
सैनिक विद्यालय के नाम पे ये इनका एक रैकेट है जो जयपुर में भी इनकी चलती है। आप यदि वहाँ जाके देखो तो मौके पे आपको वहाँ भी सैनिक स्कूल नाम से ऐसी मिलेगी। और सीकर, झुंझुनू इस साइड में आजकल सैनिक के नाम से खूब खुल रही है और लोगों को गुमराह कर रहे हैं, जबकि सैनिक स्कूल ये नहीं होती है। सैनिक स्कूल सिलेक्टेड होती है जो केंद्र सरकार की होती है, जैसे चित्तौड़गढ़ वगैरह में वो सैनिक स्कूल।
नमस्कार, हूँ सवाई सिंह खारी बेरी और आप देख रहे हो RC Media. वीडियो पूरो देखनो मित्रा, इन वीडियो ने एक बार जबान शेयर जरूर करिया। आज मैं आवड़ो हूँ सेतरावा मायने वीर दुर्गादास विद्यालय। अठे जो विद्यालय है जो वीर दुर्गादास उस माध्यमिक विद्यालय सेतरावा मायने अठे एक काल एक वीडियो सोशल मीडिया माते लगातार वायरल हो रही है और उन मायने परिजन है लगातार विद्यालय संचालक मोहन सिंह माते लगातार आरोप लगा रिया है। अठेरी काई पूरी हकीकत है वह कवरेज मैं आप साथ बताऊंला। मैं अठेरा संचालक मोहन सिंह जी बात करूंला और अठे उमरी हाथे बच्चों हाथे यदि कोई अन्याय होयो है तो अठे पूरी कवरेज आप साथ रखूला। लेकिन कठिन कठिन और हटे अन्याय होयो है तो उन्हें ले नटे जगह बच्चा है वे भी बाल आयोग रे ताई गया है और आप शिकायत लेने और जांच रो विषय है और पुलिस भी इन मामले री जांच में जुटी है। तो अठेर पूरी कवरेज में आप साथ बताऊंला और अकालेरी घटना लेन मोहन सिंह जी कहीं के आप इन वीडियो में जरूर सुनिया। जय जोधाणा, जय राजस्थान। आप विद्यालय रो लगातार सोशल मीडिया में एक वीडियो वायरल हो रही है कि अठेर बच्चों हाथे अन्याय हुई है तो अठेर पूरो काई घटनाक्रम होतो उन बारे में दर्शन बताया।
जी सर, तो शुरू से ये है कि यहाँ एनसीसी का कैंप था अक्टूबर 2022 में, तो भंवर सिंह जी यहाँ पे एनसीसी के कैंप में आए, तो यहाँ के बच्चों का टर्नआउट, लेआउट और सारी एक्टिविटीज़ देख के उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ के लड़के एनडीए वगैरह में क्यों नहीं जाते हैं, सीकर वगैरह के लड़के खूब जा रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ प्रयास किए जाए।
हाँ।
तो मैंने बताया कि यहाँ पे बच्चे इस क्वालिटी के इतने बच्चे नहीं हैं कि आप एनडीए की कोचिंग क्लासें लगाएं और फैकल्टी भी नहीं है। तो उन्होंने कहा बच्चे और फैकल्टी मैं यहाँ अवेलेबल करवाऊँगा, आप मुझे क्लासरूम की व्यवस्था करवाओ। मैंने कहा क्लासरूम की कोई दिक्कत नहीं है, शिक्षा के लिए अपन इतना काम कर रहे हैं, तो एनडीए, एनडीए, सीडीएस वगैरह, सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल एडमिशन के लिए हम आपको क्लासरूम उपलब्ध करवा सकते हैं। तो उन्होंने कहा इसके लिए क्या एग्रीमेंट होगा वो सब अपन जुलाई में तय करेंगे, अभी तो बच्चे इतने हैं नहीं। तो उन्होंने अपने हिसाब से प्रचार शुरू किया। मैंने कहा ये जो मीडिया में प्रचार कर रहे हो ये सब आपका काम है, मेरा काम है क्लासरूम उपलब्ध करवाना। अपना एग्रीमेंट क्या होगा ये जब बच्चे फैकल्टी आएंगे तब अपना यहाँ तय हो जाएगा, अभी तो आज की तारीख में तो कंडीशन ही नहीं है।
सर एक और है कि जब भी परिजन आया वे सब भी आप मत कह रहा है कि विद्यालय प्रबंधक मोहन सिंह वगैरह और विद्यालय प्रशासन तरफ वीर दुर्गादास विद्यालय तरफ और हाथ अन्याय हुए तो या सैनिक स्कूल में और आप विद्यालय में कहीं हाँ।
फ़र्क ये है कि सैनिक स्कूल ये नाम ही वैसे रख नहीं सकते हैं। भंवर सिंह जी ने जब ऐसा नाम रखा तब मैंने ऐतराज़ किया, मैंने कहा ये ऐसे नाम नहीं रखने। तो उन्होंने कहा कि ये मैं मेरे स्तर पे सिर्फ मीडिया में रखता हूँ, मैं उसके पक्ष में नहीं था। और मैंने कहा कि आप जो एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो उसमें मेरा नाम वगैरह, मैं आपके साथ नहीं हूँ, मैं अप्रत्यक्ष रूप से आपके साथ हूँ, प्रत्यक्ष रूप से ये आपका ही काम है। तो पेरेंट्स जो मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो न तो पेरेंट्स मेरे से मिले न पेरेंट्स मेरे कहने से आए, वो सोशल मीडिया के माध्यम से ही भंवर सिंह के संपर्क में आए और उन्हीं से उनकी ऑफिस में मिले।
साहब एक एक और प्रश्न है कि जब भंवर सिंह पहली बार आया तो अठे आप किन हिसाब करी आप वो जगह दी नहीं रहने वास्ते किराए वास्ते दी?
नहीं नहीं, मेरी जान पहचान यहाँ एनसीसी के कैंप में हुई, जो एनसीसी का कैंप था उसमें वो आए थे।
आपकी जान पहचान कैसे?
अच्छा तो अठ रहता जना आप रहते कहीं है?
नहीं, मेरे साथ नहीं, वो एनसीसी के कैंप में पीछे जहाँ रूम दिया हुआ था वहीं रूम में रहते थे।
आपने रूम दिया उनको?
वो जहाँ एनसीसी के जो स्टाफ ठहरा हुआ था उनके पास में खाली रूम था, वहाँ रहे कि भाई मुझे बुलाया, एनसीसी के कैंप में बुलाया।
हम्म। तो तो आपने उनका किरायानामा वगैरह एग्रीमेंट वगैरह हुआ क्यों नहीं तो?
हुआ नहीं, वो इस, ये नहीं हुआ कि वो सेशन तो जुलाई में एंड होता है, तो उन्होंने कहा जुलाई में जब अपना सेशन शुरू होगा एक जुलाई को, तब मैं ये एग्रीमेंट करूँगा।
हम्म। आखिर भंवर सिंह और आप अंतर कलर का ही कारण है?
मेरी कोई उनसे अंतरकलह नहीं है। वो क्या है कि बहुत बड़ा इस, लेके बैठे थे कि यार मैं सैकड़ों लड़कों को लाऊंगा और लाख रुपए मेरी उससे फीस है तो मैं करोड़ों रुपए इकट्ठे करूँगा।
हम्म।
तो बच्चे आए कम, उनके पच्चीस बच्चे ही आए, तो उनसे वो करोड़ों रुपए वो हासिल हो नहीं पाए। और जो बच्चों ने फीस दी वो उन्होंने मई जून में सारी खर्च कर दी लोगों के ऊपर। तो अब तो उनको रोटी खिलाने के भी उनके लाले पड़ रहे थे, वो मैस अलग करके। तो फिर वो बौखला गए और पेरेंट्स को भी क्या बात बोले, पेरेंट्स को बोले,
अभी अभी आप बताओ कि जो बच्चे हैं वो पेरेंट्स वगैरह आए थे वो सभी अभी कहाँ हैं?
पेरेंट्स और बच्चे ये पुलिस उनको लेके गई है बाल सुधार।
क्या क्या उनकी गिरफ्तारी हुई है?
नहीं, गिरफ्तारी का तो मुझे पता नहीं है आखिर क्या हवाला उसमें, लेकिन वो बाल सुधार गृह जो है मंडोर में, वहाँ लेके गए वो।
हम्म। आपके ऊपर भी गिरफ्तारी आरोप वगैरह कुछ लगे तो पुलिस वगैरह कुछ आया आपको?
मेरे ऊपर भी वो आरोप लगा रहे हैं कि आपने बच्चों को ये बोला, वो बोला, ये बोला। हमने तो हमारे वो संपर्क में ही नहीं थे।
हम्म।
जब भंवर सिंह जी के संपर्क में तो हम कैसे बोल सकते हैं। ये उन्होंने हमारे ऊपर बदनाम करने के लिए, ब्लैकमेल करने के लिए ऐसे हथकंडे अपनाए।
ये सारा खेल ऐसा करने का मेन कारण क्या है?
मेन कारण ये है कि उन्होंने अप्रैल में बच्चों से फीस ले ली थी और वो फीस सारी उन्होंने खर्च कर दी अपनी व्यक्तिगत। तो अब यदि वो उन पच्चीस बच्चों को छोड़े तो उनको फीस लाखों रुपए वापस देनी पड़े, रखे तो उनके पास खर्चा चलाने के लिए नहीं है। उनकी उम्मीद थी कि दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ बच्चे आएंगे और ढाई तीन करोड़ रुपए में इकट्ठे करूंगा, वो कर नहीं पाए।
तो ये सैनिक विद्यालय के नाम पे क्या लोगों को ठगा गया, इसमें आप क्या मानते
सैनिक विद्यालय के नाम पे ये इनका एक रैकेट है जो जयपुर में भी इनकी चलती है। आप यदि वहाँ जाके देखो तो मौके पे आपको वहाँ भी सैनिक स्कूल नाम से ऐसी मिलेगी।
हम्म।
और सीकर, झुंझुनू इस साइड में आजकल सैनिक के नाम से खूब खुल रही है और लोगों को गुमराह कर रहे हैं, जबकि सैनिक स्कूल ये नहीं होती है।
हम्म।
सैनिक स्कूल सिलेक्टेड होती है जो केंद्र सरकार की होती है, जैसे चित्तौड़गढ़ वगैरह में वो सैनिक स्कूल है। ये तो लोग जो नहीं जानते उनको गुमराह करते हैं। मैं शुरू से उनका विरोध कर रहा हूँ। हमारे यहाँ पे सैनिक शब्द का प्रयोग ही नहीं होता है। और हमने जो फॉर्म वगैरह पेरेंट्स से भरवाए हैं वो सिंपल एक फॉर्म भरवाया है बच्चे ने, जब कोई सैन कोई सैनिक का हवाला नहीं, पेरेंट्स ने उसमें साइन किए हैं।
यानी जो फार्म भरे गए उसमें सैनिक विद्यालय नहीं है। हम्म।
सिंपल जो बच्चा एडमिशन लेता है एक सरकारी स्कूल में, जैसा वही फॉर्म सरकारी स्कूल का फॉर्म है और उस पर पेरेंट्स सारा एग्री होके गया, तो ये सैनिक शब्द आया कहाँ से?
तो हम्म। हम्म। हाँ, एक और है भंवर सिंह जी ये भी कह रही है कि आप अटे फीस भी लेनी है परिजनों को, तो आप कहीं तौर लेनी फीस।
जो लोकल लोग थे और भंवर सिंह जी के गुमराह होके आए वो मेरे पास आए कि सर ये फीस हम जमा करा रहे हैं। तब भंवर सिंह जी को मैंने बोला कि भाई हम जो यहाँ खाना खिला रहे हैं और या हमारे से जो आप ले रहे हो तो ये खाने के पैसे दो जब तक आपके मैस नहीं आए। तो उन सिलेक्टेड लोगों की फीस मेरे को खाने के चार्ज के रूप में जमा करवाई।
अभी भंवर सिंह कहाँ है अभी?
अभी भंवर सिंह जी पुलिस के साथ कल यहाँ से गए थे, उनका अभी मुझे पता नहीं है, पुलिस वाले जाने का है।
ये इन्होंने कुल कितने एडमिशन करवाए थे?
पच्चीस एडमिशन करवाए हुए थे, जिनके में से पंद्रह बच्चों की फीस उन्होंने अप्रैल में लेके खर्च भी कर दी।
पच्चीस एडमिशन ही हुए थे मात्र। अच्छा। अच्छा।
अब ये जो भी जनता देख रही है वीडियो, उनको आप क्या कहना चाहिए?
जी, मैं उनको ये कहना चाह रहा हूँ कि शिक्षा के नाम पे आजकल ये छोटे छोटे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, मेहनत नहीं करके पैसे कमाने का, जिसमें भंवर सिंह का भी ये यही जाल था कि मैं क्यों नहीं ऐसे लोगों को इकट्ठा करके और उनसे रुपए इकट्ठे करूँ और आगे में जैसे ये आजकल कोऑपरेटिव सोसाइटियाँ वगैरह जो करती है, वो सेम ये शिक्षा में भी अब ये हथकंडा आ रहा है, जिसको हमने तो पकड़ा है। असल में हमने पेरेंट्स के साथ में अच्छा काम किया, नहीं तो ये कई लोगों को गुमराह करता। हम
साहब एक और एक और भंवर सिंह रो ऑडियो भी वायरल होयो, उन माने भी आप माथे साजिश रसन आरोप लगा रही है, तो वो कहीं हकीकत है?
भंवर सिंह जी यहाँ से पूरे उनको हैंडल कोई दूसरे लोग कर रहे थे और वो लगातार उनके संपर्क में थे, तो हमने किसी प्रकार से वो ऑडियो वहाँ से निकलवाए हैं। उनके दस बारह ऑडियो जिनमें वो स्पष्ट रूप से सामने वाले व्यक्ति से बात कर रहे हैं कि किस तरह से इनको फंसाया जाए, किस तरह से पैसे लिए जाए, किस तरह से इनको दबाव में बनाया जाए, तो इनको हैंडलिंग पूरी बाहर से हो रही थी।
और एक जो बच्चे बता रहे हैं कि हम बाथरूम का पानी पी रहे हैं, वो वो बच्चे किसके थे या कहाँ?
बाथरूम में यहाँ वो भंवर सिंह जी के बच्चे थे और उनके पास भंवर सिंह जी ट्वेंटी फोर आवर्स रहते थे और वार्डन का काम भी वो खुद और साथ में करते थे।
अब अब वो जो वास्तविकता बताओगे कि पानी वास्तव में था या नहीं था, वो आप बताओगे हमें?
पानी वास्तव में स्नान घर के जो नल है, वहाँ नलों में पानी आता है स्नान घर में।
हम्म।
यदि किसी को ऑडियो वीडियो बनाना है तो वो नल को खोल के वहाँ भी बना सकता है, जबकि हमारे यहाँ पानी पीने के लिए अलग अलग वाटर कूलर लगे हैं जहाँ ट्वेंटी फोर आवर्स शुद्ध पानी आता है।
क्या सर एक और ऑडियो वायरल हुआ है जिसमें एक मैडम यहाँ पे बोल रही हैं कि मैंने मोहन सिंह जी को पैसे दिए और मेरे बसों के साथ अन्याय हुआ है, और एक दिन पहले आपसे बात करती है तो उसमें भी वो मैडम कह रही है उसकी हकीकत क्या है?
मैडम वही जो एक दिन पहले मेरे से बात करती तब पूरा कहती है कि भंवर सिंह ने हमारे साथ में ऐसी जालसाजी की है और हमने पैसे भंवर सिंह जी को उनके पर्सनल खाते में डाले हैं। और दूसरे दिन भंवर सिंह जी और वो जब पूरी टीम उनको गुमराह करती है तो वो वापस अपना बयान बदल देती है, जबकि उसका खुद का सोशल मीडिया पे वायरल ऑडियो हो रहा है।
हाँ, बस और हाथे मेंटल हरेसमेंट एडो भी होयो।
हरेसमेंट हम तो उनके पास में ही नहीं थे, न हम, हमारी कोई जिम्मेदारी थी।
हम्म।
उनका अलग उनके रूम दिए हुए थे जहाँ भंवर सिंह जी के निर्देशन में ही बच्चे रहते थे।
हम्म।
हमारा उनका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं था।
ठीक।